करेंसी तो आज हमारा टॉपिक यह होगा और टोटल वर्ड में जितने भी पर्टिकुलर देश होते हैं उनकी क्या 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 करेंसी है इसको लेके हमें एक शॉटकट ट्रिक आपके लेके आया है तो हम शुरू करने जा रहे हमारा टॉपिक तो सबसे पहला शॉटकट ट्रिक आता है इसमें नमबर वन ट्रिक नमबर वन आप ऐसे लिखेंगे ट्रिक वन ठीक है अभी इसको थोड़ा सा और इंट्रेस्टिंग बनाते हैं हिंदी में आप इसको ऐसे लिखेंगे बिसकुट लीजिए ठीक है अब जैसे आप आपके घर में कोई महमान आता है तो जब महमान आता है तो आप उसको क्या बोलते हैं सर बिस्किट लीजिए है ना बिस्किट लीजिए तो यह basically वो ही है बिस्किट लीजिए clear और इसमें आप देख सकते हो कि इसमें कितने countries आप याद करने वाले हो 1,2,3,4,5,6,7,8,8 देश याद करने वाले हो और 8 के 8 देश आपको यह चीज clear हो जाएगी कि इसमें कौन सी currency च ठीक है मैंने कुछ इस तरीके से लिख लिए बिस्किट लीजिए तो आप नमबर वन आप इसमें ऐसा लिखेंगे B, B stands for Bahrain बहारे, ठीक है? Then I stands for Iraq, ठीक है? S stands for Serbia, Serbia, K stands for Kuwait City, Kuwait City, then A stands for Algeria, Algeria, T stands for Tunisia, ठीक है? L stands for Libya, and J stands for Jordan, ठीक है देखें, टोटल 8 देश हो चुके हैं, बहारीन, इराक, सर्बिया, Kuwait, Algeria, Tunisia, Libya, and Jordan, अब एक कोशन माइंड में आ रहोगा कि सर, इनकी करेंसी क्या है? तो इस इन देशों की common करेंसी अगर मैं कहूँ, तो यहाँ पर चलता है दिनार, क्या चलता है? दिनार, दिनार यहाँ की करेंसी है, देखो, जिसे बहारेन को, या आप से बहारेन कुछे की बहारेन जो देश है, इस देश की करेंसी कहा है, तो आप कहेंगे दिनार, लेकिन अगर आप से कोई पूछे तो इराक की करेंसी कहा है, तो आप थोड़ा सा थोड़ा सा अपने आंसर को चेंज करेंगे इराकी दिनार यहां इराक की जो करंसी है वो इराकी दिनार है कि लिए दिनार तो चलता है लेकिन इराकी बाकी सब जगा आप दिनार ही बोलेंगे कोया लीबिया एलजीरिया टुनीशा इन सब जगों पर दिन आप ऐसे लिख लिजे, implies का sign बना लिजे, मतलब implies का मतलब है कि बहारीन की capital है, मनामा, मनामा, इराक की capital है, सबको पता है, बगदाद, ठीक है, सर्विया, सर्विया की राजधानी है, बैल ग्रेड, ओके, देन क्वाथ सिटी, क्वाथ सिटी, इसकी capital भी क्वाथ सिटी है, क्वाथ सिटी, देन अलजीरिया, अलजीरिया की राजधानी है, अलजीरिस, ठीक है, टुनीशिया, टुनीशिया की राजधानी है, ट्यूनिस, लीबिया की राजधानी है, त्रिपोली, त्रिपोली, और है अमान ठीक है डन तो यह टोटल आपने आठ देश उनकी राजधानिया और उन में कौन सी करेंसी चलती है उसका शॉटकट ट्रिक नंबर वन पढ़ लिया अब हम लोग पढ़ने जाएंगे अपनी अगले ट्रिक एक अप इन मागडी ठीक है एक अप इन मागडी चल्ले ठीक है एक अप इन मागडी यानि आप ट्रिक नंबर टू नोट डाउन कीजिए ट्रिक नंबर टू ट्रिक नंबर टू कहती है कब इन मागडी ठीक है यानि आप आप आसे लिखेंगे इन मागडी ठीक है मागडी तो बनागडंड्स और एक अप इन मागडी तो ये एक शॉट काट्टरिक होगी एक अप इन मागडी आप हम इसपें वन बाइ वन कंजी वपन करने आ रहे हैं तो आप उसमें ध्यान दिजिएगा एकप इन मांग डी एकप इन मांग डी A stands for Argentina C stands for Cuba Colombia Uruguay Uruguay then then Philippines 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 Mexico Child a Dominican Republic Dominican Republic ठीक है चलिए अब देखते हैं एकप इन मांग डी कितने easy होगे है इसको याद करना एकप इन मांग डी और इसमें कितने देश आ रहे हैं आपने आपने टोटल अभी तक 16 देश याद कर लिए हैं विदिन टू शॉटकर्ट ट्रिक बिस्कुट लीजिए और एकप इन मांग डी क्लिया तो इन सब में common चलने वाली जो करंसी है यह विसिकली South American देश है इसमें से बहुत से देश South American देश माने गए हैं और North American तो हम देख लेते हैं कि इन में common currency कौन सी चलती है that is Piso क्लिया common currency का क्या ना में Piso overall सभी देशों में Piso चलता है क्लिया अब हम one by one करके इनकी राजधानिया लिखेंगे तो सब से पहले आती है अर्जंटिना अर्जंटिना की राजधानिया ब्यूनो एरीज ब्यूनो एरीज क्लि ठीक है देन क्यूबा की राजधानी आ जाएगी क्यूबा की राजधानी है इसमें हवाना हवाना ठीक है दन कोलंबिया इस बोगोटा बोगोटा कोलंबिया की राजधानी है बोगोटा यूरो गय है मॉन्टे विडो क्लिया Montevideo Eurogate is Montevideo Then Philippines Philippines की राजधानी है Manila Mexico Mexico City Mexico City Clear? Child की है राजधानी San Tiago San Tiago And Dominican Republics San Tiago Dominico San Tiago Dominico Santo Dominico Santo लिखिये गा इसको San Tiago नहीं है Santo Dominico Clear? तो ये टोटल आठ देश आपने आद कर लिए एक बार फिर से रिवाइस कर लेते है A stands for Argentina राजधानी है Buno Aries C stands for Cuba That is capital Havana Then Columbia Columbia की राजधानी है Bogota Eurogate Montevideo Philippines Manila Mexico Mexico City Child San Tiago D Dominican Republic यानि Santo Dominico और इन सब में चलने वाली Common Currency है Peso Clear? अब जो लिखने जा रहे हैं ये अपने आप में important रहेगी और Asia के देश हम इसमें लिखने जा रहे हैं और ये भी आपको Around 6 to 8 Countries याद करवाएगी Clear? ठीक है I am Miss PN यानि Trick No.3 Trick No.3 तीसरी ट्रिक आजी है Shortcut Trick है I am Miss PN ठीक है Trick No.3 I am Miss PN ठीक है I am Miss PN I am Miss PN ठीक है चाओ तो हिंदी में drop कर देना कोई issue नहीं है आप लिखना चाहते हैं तो आप S भी लिख सकते हो सबसे हले हम open करेंगे alphabets को I am Miss PN ठीक है तो देखो क्या जाएगा सबसे हले है India फिर आजएए Maldwaves Maldwaves फिर आजएगा इसमें Malaysia that is Malaysian नहीं Mauritius Maldwaves उसके बाद आजए है Mauritius Mauritius मौरीशियस यहाँ आई एम Miss PN तो फिर इसमें आजएगा देट इस इंडोनेशिया इंडोनेशिया देन शिरी लंका देन पाकिस्तान एंड नेपाल ठीक है तो देखो इसमें कितने देश कवर हो रहे हैं यानि अभी तक आपने रेट आउट कर ली हैं करीब करीब आपने 23 कंट्रीज याद कर ली हैं विदिन 3 शॉटकर ट्रिक्स ठीक है और इन सब में चलने वाली जो कॉमन करेंसी है वो है रूपी लेकिन अंतर थोड़ा सा अलग आ जाएगा जैसे आप इंडियन रूपी की बात करो पाकिस्तानी रूपी, मौरिशयस रूपी, लाइक शिरिलंकन रूपी ठीक है और अलग-अलग रूपी होते हैं जैसे फीचर्स अलग होंगे जैसे इंडिया के नोट पर गांधी जी हैं पाकिस्तान के नोट मौहमद अली जिन्ना है तो इसी तरीके से रूपी जो हैं यह अलग-अलग देशों में वेरी करती है, इन सभी देशों के अगर बात करूं तो इन सभी देशों में इंडियन करंसी जादा स्ट्रॉंग माने जाती है, मतलब इन सभी देशों के कंपरिटिव इंडिया के करंसी स्ट्रॉंग है फिलहाल, चीक है, अगर डवलप्मेंट इसी रफ्तार से चलता रहा तो शायद इन देशुख की करंसी इंडिया से ज्यादे स्प्रॉंग हो जाए यह आप समझ रहों मैं क्या कह रहा हूँ इंडिया Capital New Delhi यह तो सभी को पता है New Delhi है ठीक है Then Maldweez, Maldweez की राजधानी Malay Mauritius Port Louis Port Louis Port Louis, ठीक है Then Indonesia is Jakarta Jakarta Shri Lanka Shri Lanka की दो राजधानी है एक है Shri Jayawardhanepuram Shri Jayawardhanepuram Jayawardhanepuram और Slash करके दूसरे लिख ले ना Kolombo दो Capital है Shri Lanka की पहले की राजधानी कोलमबो होती थी अब इस पे दो Capital हागे है एक Administrative एक Judicial तो Shri Jayawardhanepuram and Kolombo are the two Capitals ठीक है Pakistan यह तो आप सभी को पता है Pakistan की राजधानी आप बोलोगी नी Islamabad ठीक है and Nepal Kathmandu तो यहाँ पर ध्यान दीजे कि आपने Total Seven Countries Redoubt कर लिए Within a Shortcut Trick called IMSPN ठीक है और आपको यह चीज़ के लिए औरोगी कि किन देशों में रूपीज अब भी भी वरकिंग में है रूपीज करंसी ही वरकिंग में है चलिए अब अगली आजियेगा that is Boss in Oman ठीक है Boss in Oman अगली shortcut trick आती है ठीक नमबर फोर्थ Boss in Oman ज़्यादा Countries Capital Currency तो नहीं याद करवा पहेंगे इतनी याद करा देंगे कि कोई भी particular option आता है तो आपको यह चीज़ के लिए रजाएगी कि हाँ भी यह इसका नहीं है और यह वाला इसका हो सकता है ठीक है ट्रिक नमबर फोर्थ हाँ बद शर्त यह है कि आप revision रखें क्योंकि आप online बढ़ रहे हो revision करना आपके हाथ में offline होते हैं तो हम आपसे बोलते हैं आपको hard work करवाते हैं बिट online classes में आपको थोड़ा खुद hard work करना पड़ेगा ट्रिक नमबर फोर्थ ट्रिक फोर्थ क्या कहती है boss in oman ठीक है boss in oman देखो इसको नथोड़ा सा पैसे लिखेगा o shot बनाईएगा यह सिरफ समझेने के लिए ठीक है boss in oman ठीक है तो अब हम इसको open करने जा रहे boss in oman को तो basically हम पे सबसे पहला जो देश आ रहा है वो है b b और o इसमें omit है तो o से हमें कोई मतलब नहीं है omit लिख दिए उसको यह सिरफ समझाने के लिए लिखावा है in में से हमें खली यह वाला alphabet चीए i और oman का o हमें चाहिए ठीक है तो आप देखें यहाँ पर इसमें आप four countries याद करने वालो b stands for brazil s stands for saudi arab s stands for saudi arabia saudi arabia saudi arabia ठीक है saudi arabia i stands for iran and o stands for oman ठीक है अभी इसमें मेरे को एक बार saudi arabia का देखना पड़ेगा कि उसकी currency same है या नहीं तो हम इसको थोड़ा सा correct करेंगे ठीक है Brazil Brazil की राजधानी है Brazilia अभी saudi arabia drop कीजेगा इरान की राजधानी है तहरान और Oman Oman की capital आएगी Muscat Muscat ठीक है एक बार हम देख लेते हैं कि जैसे Brazil है तो Brazil में चलता है Real Real ठीक है और इरान में भी चलता है Real और Oman में भी चलता है Real लेकिन साओधी अरेबिया साओधी अरेबिया की राजधानी है Riyadh और साओधी अरेबिया में चलता है Real तो ये Basically इसमें आप ऐसा लिख सकते हो साओधी अरेबिया इसकी capital हो जाएगी Riyadh और bracket में आप लिख लेना यहाँ चलता है Real इसमें इस्पैलिंग में थोड़ा सांतर है यह Real है यानि ब्रजील में चलने वाली जो करेंसी है वो है Real और साओधी अरब में चलने वाली करेंसी हो Real है ठीक है इरान में चलता है Real और उमान में चलता है Real चलिया चलिया आगे बढ़ते हैं Sing on City Trick No.5 Sing on CD Trick No.5 Sing on CD ठीक है Trick No.5 Sing on CD Sing on CD Sing on CD में सबसे पहले आज यहेगा Sweden Sing on CD ठीक है तो on इसमें बेसिविकली कुछ है नहीं हमें सिधा C और D पे टिक करना है जो on है ना on को आप ऐसा कर लेना omit ओपर छोटा सा omit लिख लेना क्योंकि इससे हमें कोई मतलब नहीं है on से हमें इसमें टोटल छह देश पढ़ने है Sing और CD पढ़ने हैं तो S stands for Sweden I stands for Iceland N stands for Norway G stands for Greenland ठीक है Greenland Greenland C stands for Czech Republic Czech Republic और D stands for Denmark D stands for Denmark तो यहां पर चलने वाली जो करन्सी है Common Currency उस Common Currency को आप कहोगे Crone बस थोड़ा सा डिफरेंसी हो जाते है जैसे Denmark के तो Denmark में Danish Crone चलता है ठीक है और Sudan में Sudan में आप Crone नहीं कहोगे Iceland में Crone कहोगे Sudan की राजधानी है Stockholm Iceland Iceland की राजधानी है Rick Zavik Rick Zavik Rick Zavik Norway Norway की राजधानी है Oslo Greenland is Nuk Seg Republic Seg Republic Capital आईगी Seg Republic की Paraguay Paraguay And Denmark Kopey Hengen Kopey Hengen ठीक है Kopey Hengen तो आप एक बार Check कर सकते हैं इसमें आपने किते देश पड़े 4 और 2-6 6 countries इसमें यहाद होती है Trick No.5 में Singon City Sweden Iceland Norway Greenland Shag Republic Denmark यहाँ पे सब जगा पे Crone चलता है और जब अगर आप से Denmark की पूछे हैं कि Currency क्या है तो आप कहिएंगे Danish Crone Clear? Then अगला आजिए अब हमें क्या करना है अब Actual में Shortcut Trick नहीं है यह इसमें बहुत सारे देश आजाएंगे तो इसकी कोई Trick आप बना नहीं पहोगे तो हम सीधे क्या लिखेंगे एक Common Currency लिखेंगे और देश के नाम लिखेंगे और उनकी Capital लिखेंगे ठीक है क्योंकि इसमें There are so many है यह यॉरॉप की बात हो रही है तो यॉरॉप के वो सारे देश जहाँ पर एक ही करनाशी चलती है Called Euro तो हम उसके बारे में लिखने जा रहे हैं जहाँ तक पॉसिबल था फाइव ट्रिक्स पॉसिबल थी हमने फाइव ट्रिक्स आपको लिखाई है लेकिन अब पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि बहुत सारे देश है तो हम वन बाइवन देश के नाम लिखने जा रहे हैं और यहाँ पर एक ही करंसी चलेगी जिसको आप कहेंगे यूरो ठीक है तो मैं नाम लिखने जा रहा हूँ आस्ट्रिया, बैल्जियम छोटे-छोटे लिखते हैं आस्ट्रिया, देन बैल्जियम जर्मनी देन फ्रांस जर्मनी, फ्रांस फिनलांड, ग्रीस फिनलांड, ग्रीस देन ग्रीस के बाद आजिये आयरलांड, इटली आयरलांड, इटली आयरलांड, इटली देन नीदरलांड, फिर पॉर्टुकल नीदर लैंड, फिर पॉर्टुगल, स्लोवाकिया, ठीक है, स्लोवाकिया, इन सभी देशों की एक कॉमन करंसी आ जाएगी, इन देशों में यूरो चलता है, ठीक है, आस्ट्रिया, आस्ट्रिया की राजधानी है, विएना, बेल्जिम की राजधानी है, ब्रुसेल्स, ठीक है, जर्मनी, जर्मनी है, बर्लिन, फ्रांस, पैरिस, फ्रांस की राजधानी तो आप सभी को बता है, पैरिस, फिनलैंड, हेलसन की, या हलेंस की, हलेंस की, ठीक है, फिनलैंड, एक बाचा कर लेते हैं, Finland की राजधानी है,yalens की, Danaji Greece, Greece की राजधानी है, Athens Ireland, Ireland की राजधानी है, Dublin Ireland, Dublin, ठेक है, एक बार चकर कर लेते हैं हम लोग, Ireland की बेर गुड, Ireland की राजधानी है, Dublin, Italy, Rome Northern, Amsterdam पॉर्टिगल की राजधानी है लिस्बन, स्लोवाकिया, ब्रैटिस लाइवा, इस्पेन, मैडरिट, देन वैटिकन सिटी तो वैटिकन सिटी है, सबसे छोटा देशे पूरे विश्व का और येरॉप में जो वैटिकन सिटी है, यहाँ पर एक हजार पुरुश है, ठीक है, य पोप सिटी भी कहलाती है, सिटी ओफ पोप्स, और मोनोको को, मोनोको सिटी, मोनोको सिटी, क्लिया, डन, तो टोटल देखें, आप अभी किते देश रिट आउट कर लिया, आपने, एक, दो, तीन, चा, पाँच, छे, साथ, आट, नो, तस, क्यारा, पाँच, पंदरा, 15 कंट्रीज आगा है, इसमें, क्लिया, तो ये यॉरॉप के वो देश हैं, जहां पर एक करेंसी चलती है, कॉल्ड यूरो, और आप से सिरफ उस देश, उसकी कैपिटल के बारे में, पुछा जा सकता है, क्लिया, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब जो लिखने जा रहे हम, ये इसमें भी बहुत सारे देश हैं, और एक की कॉमन करेंसी हैं, और डॉलर, तो इसी तरह हम याद करेंगे, ठीक है, तो वन बाई वन हम इन देशों के नाम लिखने शुरू करेंगे, कि क्या क्या देश हैं इसमें, आगा, ये ये छबी, आजेए, आश्ट्रेलिया, बर्म्युदा, दैन कैनेडा, अस्ट्रेलिया, एस्ट्रेलिया, बर्म्युदा, कैनेडा, ठीक है, तैन इसमें देश आजाएगा, फीजी, इकवड़, फीजी एक्वादोर होंग कॉंग होंग कॉंग जमाइका होंग कॉंग जमाइका ठीक है न्यूजिलांड ताइवान दन जिमववे और लाज बट नॉट लीश्ट यू ऐसे युनाइटेट स्टेट सॉफ अमेरिका यहाँ पर सबकी कॉंग करेंसी है डॉलर, यहां बर डॉलर चलता है, तो इन देशों की राजधानिये लिख लेते हैं, ऐस्ट्रेलिया की राजधानी है, that is, कैनबेरा, बर्मुडा, हैमिल्टन, कैनेडा, ओटावा, फीजी, सुवा देखो क्या मसमस राजधानी है फीजी की राजधानी क्या है सुवा, एक्वेडोर, सैन सेल्वडोर हॉंग कॉंग, हॉंग कॉंग की चक करने पड़ेगी हॉंग कॉंग की कैपिटल आ जाईगी that is Victoria City ठीक है, Victoria City Republic of China है यह मतलब चाइना ने इसको कभी आजाद किया है हॉंग कॉंग को, ठीक है, Victoria City आदि से आदा जनता इसमें जो रह रही होगी वो चाइनीज रेस को भी बिलॉंग करती है जमाइका, किंग्स्टन न्यूजिलैंड, वेलिंग्टन देन ताइवान, ताइपी जिमवावे, हरारे एंड लाज़ बट नॉट लीस्ट वासिंग्टन, डी सी चाहने का सपना है यहापे बहुत होगा वासिंग्टन, डी सी वीजा मिलेगा नहीं, कोरोनो रख है ठीक है? चलिए मैं आख कर रहा हूँ, जर्किंग आस्ट्रेलिया राज़दानिय कैनवेरा, बर्मुडा हैमिल्टन कैनेडा ओटावा, फीजी सुवा एकवडोर सेंसल्वडोर, होंग कॉंग विक्टोरिया सिटी, जमाइका किंस्टन न्यूजलैंड विलिंग्टन, ताइवान ताइपी, जिमवावे हरारे एक और हम लोग लिखने जा रहे है अगला आप इसमें आज जी है इसमें हम चार देशों की बात करींगे और उनमें सिरफ एक ही कॉमन करंसी है लेकिन यह जो करंसी आप लिखोगे यह इन चार देशों के इसाप से उनके नाम से जोड़ी जाती है ठीक है अब यह समझा दूँगा कैसे केनिया यूगंडा केनिया यूगंडा फिर आगा सुमालिया सुमालिया और तन्जानिया यह आफ्रिकन देश है और इन आफ्रिकी देशों में चलने वाली करंसी है शिलिंग यहाँ पर शिलिंग चलता है ठीक है जैसे केनिया है तो केनिया का केनियन शिलिंग यूगंडा का यूगंडियन शिलिंग सुमालियन शिलिंग तंजानियन शिलिंग तो इन चारो देशों के नाम से शिलिंग रखा जाता है ऐसा नहीं कि शिलिंग सब जगह शिलिंग है यह देशों के नाम के अकॉर्डिंग है केनिया का केनियन शिलिंग युगांडा का युगांडियन शिलिंग केनिया की राजधानी है नारोबी नारोबी यूगांडा की कमपाला ठीक है सोमालिया की कैपिटल हो जाएगी that is मोगड इशू मोगड इशू एंड तंजानी हो जाएगी डोडोमा डोडोमा क्लिया तो ये चार देश आपने और मेमराइज कर लिया और आपने इसमें रीड आउट कर लिया आई तेंग हम लोग 70 और 80 देश अब तक पढ़ चुके हैं और शॉटकर ट्रिक क्या कॉर्डिंग है काफी हद्ते कीजी हो जाता है इसको याद करना ठीक है कुछ important countries हैं उनकी capital उनकी currency हम अलग से लिख लेते हैं ठीक है ये हमने drop कर दी थी क्योंकि ये शॉटकर ट्रिक के अंतरकत नहीं आएंगी तो हम इसको अलग से लिख लेते हैं ठीक है तो आप एक छोटी सी heading होना some important country capital currency या some other लिख लेना some other countries capital currency ठीक है अधको इसको basically अलग से क्यों लिखा रहे है क्योंकि किसी shortcut ट्रिक में नहीं आएगा सबकी individual currencies है जैसे की सबसे वहले आजो चाइना चाइना की capital है बीजिंग और चाइना में चलने वाली currency है इस particular time period में रैन मिम्बी ठीक है फिर आजो UAE United Arab Emirates तो United Arab Emirates UAE इसकी राजधानी आएगी that is Abu Dhabi और यहां चलता है धिरम अबू धाबी और यहां चलता है धिरम ठीक है फिर आजो Thailand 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 की राजधानी है Bangkok और यहां चलता है भाट ठीक है भाट Thailand में चलने वाला currency that is भाट फिर आजी है आप Turkey Turkey की राजधानी है Ankara तरकी की राजधानी है Ankara और यहां चलता है Lira L-I-R-A लाइरा इसके बाद आजी है Switzerland most important है European देश है लेकिन अलग currency चलाता है Switzerland Switzerland की राजधानी है Burn और यहां चलता है Swiss Frank Swiss Frank clear Switzerland की currency Swiss Frank राजधानी है Burn दन आज यह मलेशिया मलेशिया की राजधानी है क्वाला लंपूर Malaysia Malaysia's Capital is Kuala Lampur Kuala Lampur और यहां चलती है Ringgit Currency is Ringgit then अगला जी यह बंगला देश बंगला देश तो बंगला देश की राजधानी है that is Dhaka और बंगला देश में चलता है Taka एंड भूटान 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 की राजधानी आ जाएगी थिम्पू अब भूटान में चलने वाली currency है नुगल तुरूम नुगल तुरूम ठीक है नुगल तुरूम और एक और लास्ट हम इसमें देश लिख लेते हैं that is Vietnam वियत नाम तो वियत नाम में कैपिटल आएगी वियत नाम कैपिटल आएगी हनोई और राजधानी आ जाएगी वियत नाम की कैपिटल है हनोई और करंसी आ जाएगी डॉंग यह पर चलता है डॉंग क्लिया डॉंग तो यह फॉर्माट हमारा यहां पर डॉन होता है कंट्री कैपिटल एंड करंसी नैश्ट लास्ट में आपको हम एक डिफरेंट टॉपिक के साथ मिलेंगे जो की जेनरल स्टेडिस का योगा जीके का होगा और आप लोग रिवीजन क हमने पढ़ा दिये हैं हिस्ट्री पॉलिटी जोग्रफी एंड जनरल नॉलिज के जो फॉर्मेट हमारे चल रहे हैं वन बैवन आप इनको रिवीजन किजे रिवीजन इस वारी मस्ट क्यों इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो कमांड छू करें तो यह पार्ट तो आपके स्टाटिक का पार्ट हो जाता है जो कभी बदलेगा नहीं चेंज नहीं होगा ठीक है ना जैसे हिस्टी जोग्रफी पॉलिटी एंड जनर नॉलिज जो हम पढ़ रहे हैं लेकिन करेंट अफेर यह बदलता रहता है आपको विदिन थ्री महिने में जो भी अब तक घटा है या जो भी करेंट अफेर्ट हुआ है उसको जरूर पढ़ें लिए बैक थ्री मंस का डाटा जरूरी डाउट करें चलिए हम नेक्स सेशन में मिलेंगे अगली क्लास में तब तक लिए ओके देन हाव नाइस टेंक्यू